स्पॉंसर्ट बाई स्वारनावा जूलर्स मोती बजार मंडी सोने सी चमकाएं अपनी खुब सूर्ती हिमाचर प्रदेश में 17 मैं यारी कल सुमवार से 18 से 44 साल के लोगों का टीकाकन अभियान शिरू होगा हिमाचर प्रदेश सरकार ने सीरम इंस्टिजूट से 73 लाख डोज की मांग की है लेकिन अभी तक बदले में 1,7,620 डोज हिमाचर को मिले हैं जो डोज हिमाचर को मिले हैं उसको कल से लगाना शुरू किया जा रहा है जिन युवाओं ने पहले पंजिकर्ण करवाया है उसी के आधार पर ये वैक्सीन लगवाई जाएगी वैसे हिमाचर ने हर सबताह पांच लाख डोज की मांग उठाई थी कम डोज आने की वज़ह से अब हफ़ते में दो दिन ही 18-44 वर्ष के लोगों को टीका लगाने का निरने लिया गया है आने वाले सोमवार और वीरवार को 18-44 वर्ष के लोगों के लिए टीका करण के स्लोट भी कोविन पोर्टल पर खोले जाएंगे जिस पर पहले आओ पहल पाउ की तरज पर स्लोट बुक किये जा सकती हैं और 15 को 27 सेशन रखे हैं और 17 को 27 सेशन रखे हैं लेकिन हमारे पास क्यूंकि वाकसिन भी अभी लिमिट तो हमने वर्स चाहरन में हमने उनिकों करना है जो पहले से पहले से बाह पास जाएं जो विदावट रिजिस्ट्रेशन आ रहे हैं उनको बिलकुल इसमें एंट्टें वो भी इन session sites पे ना आएं, उनको हम बाकी दिन अलग से cover करेंगे. तो ये इसके लिए pre-requisite है कि आपकी पहले registration होनी जरूरी है, और जो session allocation का काम है, वो हम दो दिन पहले शुरू करेंगे. जैसे आज हमने इस चनिवार को Monday के sessions के allocation करी, उसी प्रकार से जो Thursday के sessions हैं, वो मंगलवार को खुल जाएगा session allocation. तो ये जो first come first वाला काम होगा, जिसकी पहले-पहले registration होगी, वो ही अपना session allocate करा पाएगा. Frontline अभी workers घोशित की हैं, वो बाकी दिन के sessions में cover होंगे, इसमें नहीं cover होंगे. जो पहले हम second dose, six to eight weeks पे लगा रहे थे, वो ही अब 12 to 16 weeks पे लगेगा.